जय श्री राम। sita पर आसक्त विभीषण आदि बंधुओं का निरादर करने वाले और भार्या हरण का पाप कर्म करने वाले रावण का शरीर दुबला होने लगा, क्योंकि पापी अपने पाप कर्मों द्वारा ऐसी दशा को प्राप्त होता है। रावण ने मंत्रियों और मित्रों के साथ परामर्श कर श्री राम जी के साथ युद्ध करना ही ठीक समझा। फिर रावण स्वर्ण की जालियों से भूषित, मूंगों और मणियों से शोभित और शिक्षित घोड़ों से युक्त बड़े रथ पर सवार होकर सभा भवन की ओर चला। उस समय हजारों अस्त्र शस्त्रों से भूषित योद्धा रावण के आगे चले। मार्ग में बहुत से राक्षस हाथ जोड़े खड़े थे और जब रथ सामने आता तब वे रथ में सवार रावण को झुक झुक कर प्रणाम करते थे। इस प्रकार राक्षसों से सम्मानित और विजय के लिए आशीर्वाद सुनता हुआ महातेजस्वी रावण सुंदर सभा भवन में पहुंचा। सभा भवन के फर्श का मध्य भाग स्फटिक पत्थर का बना हुआ था और उसके ऊपर सुनहले और रुपहले काम का फर्श बिछा हुआ था। शरीर को सजाए और 600 पिशाचों द्वारा रक्षित वह तेजस्वी रावण विश्वकर्मा के बनाए सभा भवन में पहुंच पन्नों के जड़ाऊ सिंहासन पर, जिसके ऊपर प्रियक जाति के हिरन का कोमल चर्म बिछा हुआ था, जा बैठा। फिर उसने दूतों को बुलाकर आज्ञा दी, जाओ और शीघ्र ही लंकावासी राक्षसों को मेरे पास लेवा लाओ। वे दूत लंकापुरी में घूम घूम कर सोते हुए, उद्यानों में खेलते हुए, अर्थात हर जगह राक्षसों में रावण की आज्ञा का प्रचार करने लगे। राक्षस राज की आज्ञा पाते ही उन राक्षसों में से कोई रथों पर, कोई अलग घोड़े पर, हाथियों पर और कोई पैदल ही चल दिए। इस प्रकार राक्षस राज की आज्ञा से वे सब एकत्र हो, कोई कुशासन पर, कोई जमीन पर, रावण के समीप ही बैठ गए। सब विषयों में निपुण और अत्यंत बुद्धिमान मंत्री भी उस सभा में बैठे हुए थे। फिर विभीषण स्वर्ण भूषित सुंदर रथ पर सवार होकर अपने बड़े भाई के सभा भवन में पहुंचा। उस समय वहां सोने और अनेक प्रकार की मणियों से बने आभूषण धारे किए हुए जो राक्षस बैठे थे, उनके शरीरों में अगर और चंदन लगे हुए थे, जिससे उनसे निकली हुई सुगंध चारों ओर फैल गई। फिर सभी राक्षस चुपचाप रावण के मुख को ताक रहे थे। तब रावण ने सभा को देखकर सेनापति प्रहस्त को इस प्रकार आज्ञा दी, हे सेनापति, सेना के चारों तरह के रथ सवार, हाथी सवार, घुड़सवार और पैदल सैनिकों को नगर रक्षा के लिए तुम यथास्थान नियत कर दो। तब प्रहस्त नगर की रक्षा के लिए अलग अलग सेना नियत कर फिर आकर सभा में रावण के सामने बैठकर यह बोला, मैंने आपकी आज्ञानुसार नगर के बाहर और भीतर बलवान सेना नियत कर दी है। अब आपकी जो इच्छा हो आप स्वस्थ मन से करें।
प्रहस्त के ये वचन सुन रावण कहने लगा, भाइयों, विपत्ति में प्रिय अप्रिय, सुख दुख, हानि लाभ तथा धर्मार्थ की सब बातें तुम लोग जानते ही हो। तुम परामर्श कर और एकमत होकर जो कार्य करते हो वह कभी निष्फल नहीं होता, क्योंकि मैं कई काम तुम लोगों की सम्मति से पूरे कर चुका हूँ। इंद्र जिस प्रकार चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र आदि से सेवित होकर स्वर्ग सुख भोगा करते हैं, उसी प्रकार मैं आप लोगों के साथ लंकापुरी का राज्य करता हूँ। मैं सब प्रकार कार्यों को आप लोगों को बता देना चाहता था, परंतु कुंभकर्ण की निंद्रा के कारण मैं यह न कर सका। यह कुंभकर्ण जो सब श्रेष्ठ शस्त्रधारियों में श्रेष्ठ है, छह मास बाद अब सोकर उठा है। इसलिए वह बात जो मैं आप लोगों के सामने प्रकट करना चाहता हूँ वह यह है कि जानकी की पुत्री और राम की प्यारी पटरानी sita को मैं दंडकवन के जनस्थान से ले आया था। मेरी समझ में sita के समान सुंदर स्त्री तीनों लोकों में नहीं है, इसलिए मैं उसके अधीन हो गया हूँ। उसने अपने पति रामचंद्र की प्रतीक्षा करने के लिए मुझसे एक वर्ष का समय मांगा है और इसके लिए मैं sita से सत्य प्रतिज्ञा कर चुका हूँ। मेरी समझ में यह बात नहीं आती कि वे सब वानर और दशरथ के दोनों पुत्र इस सागर को किस तरह पार करेंगे। साथ ही यह भी विचार उत्पन्न होता है कि जब एक ही वानर ने मेरा इतना बड़ा अपमान और मेरी सेना का नाश कर डाला, तब तो उनके कार्य को जानना कठिन है। अतः अब आप लोगों की समझ में जैसा आए वैसा ही मुझसे कहें। यद्यपि हम लोगों को मनुष्य से डर नहीं है, फिर भी विचार करना उचित है। मैंने पहले देवासुर संग्राम में तुम लोगों की सहायता से ही विजय पाई थी। अब उपस्थित इस कार्य में भी तुम लोग मेरी सहायता करो। मुझे यह भी समाचार मिला है कि सुग्रीव आदि वानर और वे दोनों वीर राजकुमार समुद्र के उस पार आ पहुँचे हैं। वे sita के यहाँ होने का समाचार पाकर ही समुद्र तट पर आए हैं। sita को न देना पड़े और वे दोनों राजकुमार भी मारे जाएं, इसलिए इस विषय में सोच विचार कर मुझे निश्चित बात बताएं कि क्या किया जाए। वैसे मैं तो इस संसार में किसी दूसरे में ऐसी शक्ति नहीं देखता जो कि वानरों के साथ कोई समुद्र के इस पार आ सके। फिर मेरी जीत तो निश्चित ही है। वासना में अंधे होने के कारण रावण की बुद्धि बिगड़ गई थी, अतः उसकी उल्टी सीधी बातों को सुनकर कुंभकर्ण को बड़ा क्रोध आया और वह भी अटपटी बातें कहने लगा। हे राजन, जब आप sita को बरजोरी से हर कर लाए, तब उसके पूर्व एक बार भी इस विषय में भली भांति विचार कर कुछ निश्चय किया था?
आपने ये सब काम अनुचित किए हैं। करने के पूर्व हमसे सलाह लेनी थी। जो राजा विचार पूर्वक कार्य करता है उसको पीछे पछताना नहीं पड़ता, परंतु उपाय के बिना जो कार्य मनमाने ढंग से उल्टे सीधे किए जाते हैं वे सब प्रकार से दूषित होते हैं। तुमने बिना सोचे विचारे यह बड़ा भारी कार्य कर दिया है। यह बड़े सौभाग्य की बात है कि राम ने अभी तक तुम्हें नहीं मारा। जब तुमने इस अनुचित कार्य को करके श्री राम से शत्रुता कर ली है, तब मैं ही तुम्हारे शत्रुओं को मार मार कर इसे ठीक करूंगा। यदि इंद्र, यम, अग्नि, पवन आदि भी क्यों ना आ जाएं, मैं उनके साथ भी लड़ूंगा। यह निश्चित ही है कि रामचंद्र एक बाण छोड़कर दूसरा बाण न छोड़ पाएंगे, तब तक मैं उनका रक्त पी लूंगा। दोनों भाइयों सहित सभी वानरों को खा डालूंगा। अतः तुम मौज उड़ाओ, मन चाही मदिरा पियो और निश्चिंत हो ऐसे कार्य करो जिनके करने से भलाई हो। जब मैं राम को यमालय भेज दूंगा तब sita सदा के लिए तुम्हारे अधीन हो जाएगी। रावण को क्रुद्ध देख तब महाबली महापार्श्व थोड़ी देर कुछ सोच विचार कर हाथ जोड़े हुए बोला, हे राक्षस राज, तुम स्वयं सबके शासक हो, तुम्हारा शासक कौन हो सकता है? तुम तो अपने वैरी के शीश पर पैर रखकर जानकी के संग विहार करो। जब इंद्रजीत और कुंभकर्ण मेरी सहायता को कमर कसकर खड़े हो जाएंगे, तब हम वज्रधारी इंद्र का भी सामना कर सकते हैं। तुम्हारे समस्त शत्रुओं को निस्संदेह वश में कर लूंगा। महापार्श्व के ये वचन सुनकर रावण ने उस कथन की प्रशंसा करते हुए ये वचन कहे, हे महापार्श्व, मैं अपना कुछ पुराना रहस्य युक्त वृत्तांत तुमको सुनाता हूँ। पुंजिकस्थली नाम की एक अप्सरा ब्रह्मलोक में ब्रह्मा जी को प्रणाम करने जा रही थी। वह भय के मारे आकाश में छिपी हुई जा रही थी और अग्निशिखा की तरह दमक रही थी। मैंने बलपूर्वक उससे विहार किया। वह ब्रह्मलोक में कांपती हुई पहुंची। मैं समझता हूँ ब्रह्मा जी को यह हाल मालूम हो गया और उन्होंने अत्यंत क्रुद्ध हो मुझको यह शाप दिया, यदि आज से तू किसी स्त्री के साथ बरजोरी से विहार करेगा तो तेरे सिर के सौ टुकड़े हो जाएंगे। मैं उसी शाप से डरकर sita को अपनी सेज पर बरजोरी चढ़ाने का प्रयत्न नहीं करता। मेरा समुद्र के समान वेग है और पवन की तरह गति है। क्या वह दशरथ का बेटा यह बात नहीं जानता जो मुझ पर चढ़ाई करता है? रामचंद्र ने संग्राम में दो जीभ वाले सर्पों के समान मेरे धनुष से छोड़े हुए बाण नहीं देखे, इसलिए वह मुझ पर चढ़ाई करने आ रहे हैं।
मैं अपनी बड़ी सेना से उनकी सेना को ऐसे दबा दूंगा जैसे सूर्य अपने प्रकाश से नक्षत्रों के प्रकाश को दबा देता है। पूर्व काल में कुबेर द्वारा पालित यह लंकापुरी मैंने अपने बाहुबल से जीती है। रावण की डींगे और कुंभकर्ण की निरर्थक बातें सुनकर विभीषण ने रावण से हितकारी और सार्थक वचन कहे, हे महाराज, sita रूपी बड़े भारी सर्प को आप यहाँ क्यों लाए हैं? जब तक पर्वत शिखर के समान ऊंचे वानर, जिनके नख और दांत ही अस्त्र हैं, लंकापुरी पर चढ़ाई नहीं करते, इसके पूर्व ही आप sita जी को श्री राम को लौटा दें। हे राजन, क्या कुंभकर्ण, क्या इंद्रजीत, क्या महापार्श्व आदि इनमें से कोई भी रण क्षेत्र में श्री राम जी के सामने नहीं खड़े रह सकते। तुम चाहो कि हम जीते जी राम से बच जाएं, सो हो नहीं सकता। तुम्हें सूर्य और चंद्रमा भी यदि बचाना चाहें तो भी तुम नहीं बच सकते। तुम भले ही इंद्र की अथवा मृत्यु की गोद में क्यों न जा बैठो, या आकाश तथा पाताल में भी कहीं भी जा छिपो, पर श्री रामचंद्र से तुम्हारा बचना असंभव है। विभीषण के ये वचन सुन प्रहस्त कहने लगा, हमें देवताओं, असुरों अथवा अन्य किसी से कुछ भी भय नहीं है। तब एक रामचंद्र से हमको क्यों भयभीत होना चाहिए? प्रहस्त के इन वचनों को सुन रावण के हितैषी विभीषण ने कहा, हे प्रहस्त, देखो, रावण ने तुमने और कुंभकर्ण ने रामचंद्र के विषय में जो समझ रखा है वह ठीक नहीं है। अर्थात हम सब मिलकर भी उन्हें नहीं मार सकते। विराट, कबंध, बाली आदि को मारने वाले पुरुष के साथ युद्ध करते समय देवताओं की भी बुद्धि चकराने लगती है। हे प्रहस्त, श्री राम के पैने सीधे पंखदार असह्य बाण जब तक तुम्हारे शरीर को छलनी नहीं करते, तब तक तुम जो चाहो बढ़ चढ़ कर कह लो। युद्ध में तुम सब में से कोई भी उनके सामने खड़ा नहीं हो सकता। ये राक्षस राज रावण तो व्यसनों के वशीभूत हो गए हैं और बिना सोचे विचारे कार्य करते हैं। आप लोग भी इनके मित्र रूपी शत्रु हैं तथा आप लोगों की सलाह से समस्त राक्षस जाति का नाश होगा। मैं तो आप सबसे यही कहूँगा कि श्री राम रूपी सर्प के मुख में फंसे हुए रावण को आप लोग किसी तरह बचाइए। इस राजा से अब तक आपकी सभी कामनाएं पूर्ण हुई हैं। आप इनके हितैषी हैं। जब किसी पुरुष को कोई भूत पकड़ लेता है तो उसे उतारने के लिए बाल पकड़कर खींचा जाता है। उसी प्रकार आप लोग भी बलपूर्वक यदि आवश्यकता पड़े तो केश पकड़कर बरजोरी से इसे अनुचित मार्ग पर जाने से रोकें।
और ऐसा करने में मान अपमान का विचार न करें। उत्तम चरित्र रूपी जल से पूर्ण श्री राम रूपी सागर इन्हें डुबो रहा है। ऐसी दशा में आप सब लोगों को मिलकर इन्हें बचाना चाहिए। इस लंकापुरी के राक्षसों के, रावण और उसके हितैषियों के हित के लिए मैं भली भांति सोच विचार कर अपनी यह सम्मति देता हूँ कि राक्षस राज श्री राम को sita लौटा दें। वास्तव में सच्चा मंत्री वही है जो अपने और शत्रु पक्ष के बल पराक्रम को समझकर तथा हानि और वृद्धि का अपनी बुद्धि के द्वारा विचार करके जो स्वामी के लिए हितकर और उचित हो वही बात करे। विभीषण की बातें बड़े ध्यान से सुन महाबलवान मेघनाद बोला, हे चाचा, तुम डरपोक लोगों के जैसे बातें करके क्यों अनर्थ कर रहे हो? जो पुलस्त्य कुल में उत्पन्न नहीं हुआ वह भी ऐसी बातें नहीं कहेगा और ना ही ऐसा कार्य करेगा। महानुभावों, देखो, मेरे पिता के छोटे भाई यह विभीषण ही ऐसे अकेले इस वंश में पैदा हुए हैं जो बल, पराक्रम, शौर्य, धैर्य और तेज से हीन हैं। अरे, जो तीनों लोकों का नाथ इंद्र है उसे तो मैं पकड़कर पृथ्वी पर ले आया था। क्या तुमको याद नहीं कि उस समय सारे के सारे देवता मुझसे भयभीत हो इधर उधर भाग गए थे? जोर से चिल्लाते हुए इंद्र के हाथी ऐरावत को मैंने उठाकर जमीन पर पटक दिया था और दांतों को उखाड़कर सब देवताओं को भयभीत कर दिया था। सो मैं वही देवताओं का घमंड चूर करने वाला, बड़े बड़े दैत्यों को दुखी करने वाला होकर भी क्या उन राजकुमारों के साथ जो मामूली मनुष्य हैं युद्ध न कर सकूंगा? इंद्रजीत के ये वचन सुनकर विभीषण ने कहा, हे पुत्र, तुम उचित और अनुचित कार्यों का विचार करने में अत्यंत अज्ञानी हो, क्योंकि अभी तक तुम्हारी बालकों जैसी अपरिपक्व बुद्धि है, इसलिए तुम अपना सत्यानाश करने के लिए व्यर्थ की बातें कर रहे हो। तुम रावण के पुत्र इंद्रजीत अवश्य कहलाते हो, किंतु तुम रावण के मित्र रूपी शत्रु हो, जो राक्षस राज को घोर विपत्ति में फंसा हुआ देखकर भी तुम मोहवश उनको नहीं रोकते। तुम बड़े कुबुद्धि, अविवेकी, अशिक्षित और क्रूर स्वभाव हो और इसलिए तुम मार डालने योग्य हो। साथ ही वह भी मार डालने योग्य है जो तुम्हें इस सभा में लेकर आया है। जब श्री राम जी रणभूमि में खड़े होकर ब्रह्मदंड और कालाग्नि के समान तीखे बाण छोड़ेंगे, तब उनको कौन सह सकेगा? हे राजन, धन, रत्न, आभूषण और बढ़िया वस्त्र सहित तुम श्री राम को sita लौटा दो, जिससे हम लोग आनंदपूर्वक इस पुरी में रह सके।
जब विभीषण ने ऐसे अर्थयुक्त तथा हितकारी वचन कहे, तब रावण ने विभीषण से बड़े कठोर वचन कहे, क्योंकि उसके सिर पर तो काल खेल रहा था। भले ही कोई शत्रु के अथवा जहरीले सांप के साथ रह ले, किंतु शत्रु के पक्षपाती मित्र रूपी शत्रु के साथ कभी ना रहे। मैं सब लोगों के जाति वालों का स्वभाव भली भांति जानता हूँ कि बिरादरी में जब एक पर विपत्ति आती है तब दूसरे प्रसन्न होते हैं। भले ही वे आपस में प्रसन्न रह रहे हों, किंतु विपत्ति पड़ने पर वे अत्याचारी हो जाते हैं और अपने मन का भाव मन में ही छिपाए रखते हैं। सुनने में आता है कि एक बार बहुत से लोग हाथियों को बांधने के लिए रस्से लिए हुए चले आ रहे थे। पद्मवन के हाथियों ने उस समय कुछ श्लोक कहे थे। मैं कहता हूँ, तुम सुनो। हाथियों ने कहा था कि अग्नि, शस्त्र और फंदों से हम जरा भी नहीं डरते। हम तो भयंकर एवं स्वार्थी अपनी जाति वालों से डरते हैं, क्योंकि पकड़ने का उपाय ये ही बतलाते हैं। मुझे यह बात भली भांति मालूम है कि सब भयों से बढ़कर बिरादरी वालों का भय कष्टदायक है। मैंने शत्रुओं को पराजित कर अतुलित यश प्राप्त किया है। वह तीनों लोग मेरा सम्मान करते हैं। सो हे सौम्य, मैं जान गया कि मेरा यह सौभाग्य तुमको अच्छा नहीं लगता। तूने जैसी बातें अभी कही हैं, यदि वैसी बातें कोई दूसरा कहता तो तत्काल ही मैं उसे मरवा डालता। हे विभीषण, तुझ जैसे कुल के कलंक को धिक्कार है। जब विभीषण ने रावण को इस प्रकार धिक्कारा, तब वह चार राक्षसों के साथ हाथ में गदा लिए हुए उड़कर आकाश में जा पहुँचा। आकाश में पहुँच और क्रोध में भरकर विभीषण ने अपने भाई रावण से कहा, हे राजन, तुम मेरे बड़े भाई के कारण पितृतुल्य और पूज्य हो, किंतु तुम धर्म पर नहीं चलते, अतः मैं तुम्हारे इन कठोर और अप्रिय वचनों को न सहूँगा। हे दशानन, मैंने जो कहा था सो तुम्हारी भलाई के लिए ही कहा था और वह कहा जो आगे होने वाला है, किंतु तुमने बातों पर ध्यान नहीं दिया। तुम ध्यान देते भी क्यों? तुम्हारे सिर पर तो काल खेल रहा है। हे राजन, सदैव चिकनी चुपड़ी बातें कहने वाले मनुष्य बहुत मिलते हैं, किंतु न्यायप्रिय बातें कहने और सुनने वाले मनुष्यों का मिलना कठिन है। काल के पाश में तुमको फंसा हुआ देख मुझसे न रहा गया। भला घर को जलते हुए देख कौन चुपचाप बैठा रह सकता है? राम द्वारा तुम्हारा मारा जाना मैं देखना नहीं चाहता। बड़े बड़े शूरवीर और अस्त्र चलाने में चतुर लोग भी काल के वशीभूत हो बालू की दीवार की तरह युद्ध में शीघ्र नष्ट हो जाते हैं। हे भाई, तुम मेरे पूज्य हो, अतः मैंने तुम्हारे हित की कामना से जो कुछ कहा है उसे क्षमा करना, अपनी और इस लंका नगरी की रक्षा करना। तुम्हारा मंगल हो। मैं अब जाऊंगा, अब तुम मेरे न रहने से सुखी रहो। विभीषण रावण को इस प्रकार कठोर वचन कहकर एक क्षण में वहां पहुंचा जहां श्री राम और lakshman थे। बिजली की तरह चमचमाते आकाश में स्थित विभीषण को नीचे से वानर यूथपतियों ने देखा। पहाड़ की तरह विशाल और इंद्र के वज्र की तरह प्रभा युक्त उत्तम अस्त्रों को लिए हुए और सुंदर स्वर्ण आभूषणों से शोभित विभीषण और उनके पराक्रमी चार अनुचर जो कवच पहने तथा अस्त्र शस्त्र से सुसज्जित थे, देखा। सुग्रीव इन पांचों व्यक्तियों को देख अन्य वानरों के साथ सोचने लगे। फिर सोच विचार कर कहने लगे, देखो यह कोई राक्षस है जो सब आयुधों से सुसज्जित तथा अपने चार साथियों के साथ हम सब लोगों को मारने के लिए आ रहा है। जब सुग्रीव ने इस प्रकार कहा तब उन सब वानरों ने बड़े बड़े शाल वृक्ष और शिलाएं हाथों में ले सुग्रीव से यह कहा, हे राजन, आप इस दुरात्मा को मारने की हम लोगों को शीघ्र आज्ञा दें। हम इसे अभी मारकर नीचे गिराते हैं। इधर वानर इस प्रकार की बातचीत कर रहे थे, उधर विभीषण समुद्र के उत्तर तट के ऊपर आकाश में ही ठहर गए। तब सुग्रीव और अन्य वानरों की ओर देखकर विभीषण ने उच्च स्वर से कहा, राक्षसों का राजा रावण नाम का एक राक्षस है जो बड़ा दुराचारी है। मैं उसी का छोटा भाई विभीषण हूँ। वही रावण जटायु को मारकर जनस्थान से sita को हर लाया था। वह बेचारी sita राक्षसियों के बीच विवश और दीन हो कैद में है। मैंने रावण को कितनी ही युक्तियों से समझाया और कितनी ही बार कहा है कि तू sita श्री राम को दे दे, किंतु उसने मेरी बात न मानी और उसने मुझसे कठोर वचन कहे और टहलुए की तरह मेरा अनादर किया। अतः मैं सबको त्याग कर अब श्री राम की शरण में आया हूँ। आप सब श्री राम से निवेदन कर दें कि विभीषण आया है। विभीषण के यह वचन सुन सुग्रीव शीघ्रतापूर्वक श्री राम के पास जाकर कहने लगे कि रावण का छोटा भाई विभीषण चार राक्षसों के साथ आपकी शरण में आया है। हे राघव, ये राक्षस है, ये जब चाहे तब इच्छानुसार रूप धारण कर सकते हैं। ये अदृश्यचारी तथा बड़े वीर और बड़े कपटी हैं। मुझे तो यह रावण का भेदिया जान पड़ता है। निश्चय ही यह हम लोगों से हिल मिलकर हम लोगों में ही भेदभाव उत्पन्न कर देगा। फिर अवसर पाते ही यह हम पर आक्रमण कर देगा। हे प्रभु, एक तो यह स्वभाव से ही राक्षस ठहरा, दूसरे शत्रु का भाई है, तीसरे हाल ही में शत्रु के पास से चला आ रहा है। मैं इसका कैसे विश्वास करूं? मैं तो इसे दंड देना ही ठीक समझता हूँ। सुग्रीव इस प्रकार के वचन कहकर चुप हो गए। तब श्री राम पास बैठे हनुमान आदि मुख्य वानरों से बोले, रावण के छोटे भाई के संबंध में सुग्रीव ने जो बातें कही हैं वे सब आप लोगों ने भी सुनी हैं, अतः आप लोग भी अपनी राय दें। श्री राम जी के ऐसा कहने पर वानरों ने कहा, हे राघव, तीनों लोकों में ऐसी कोई वस्तु ही नहीं जो आपको मालूम न हो। आप सत्यव्रतधारी, शूरवीर, धार्मिक, भली भांति जांच पड़ताल कर काम करने वाले, इष्ट मित्रों के प्रति विश्वास करने वाले और हितैषी हैं। इस समय आपके समीप बुद्धिमान और समर्थ मंत्री हैं, वे अपनी अपनी सम्मति प्रकट करें। तब अंगद ने सबसे पहले विभीषण की परिस्थिति का विवेचन करते हुए अपनी सम्मति दी। विभीषण शत्रु के पास से आ रहा है, अतः इसकी ओर से शंका उत्पन्न होना स्वाभाविक है। यह सहसा विश्वास करने योग्य नहीं है, क्योंकि क्रूर स्वभाव वाले राक्षस सदा अपने मन का भाव छिपाए घूमा करते हैं और अवसर आते ही प्रहार कर बैठते हैं। जहाँ ऐसा होता है वहाँ बड़ा भारी अनर्थ होता है। अतः गुण दोषों को विचार पूर्वक निश्चित कर विचार करना चाहिए। यदि विभीषण में बहुत से गुण हो तो उसको मिला लेना चाहिए और यदि कोई बड़ा दोष हो तो उसका त्याग कर देना ही अच्छा है। फिर बुद्धिमान जामवान ने विचार कर यह बात कही कि हमारे शत्रु और पापी रावण के पास से विभीषण ऐसे समय में आया है जिस समय उसका आना अनुचित था। फिर यह स्थान भी इस कार्य के लिए उपयुक्त नहीं है, अतः इससे सर्वथा सशंकित रहना ही उचित है। नीति और अनीति की विवेचना करने में दक्ष मैंद ने भली भांति सोचकर अत्यंत युक्ति युक्त वचन कहा, हे राघव, यह विभीषण रावण का छोटा भाई है, अतः इससे शिष्टता पूर्वक धीरे धीरे मधुर शब्दों में सब बातें पूछनी चाहिए। इसके मन की असली बात जान लेने के बाद इसके दुष्ट अथवा साधु होने का विचार कर जैसा ठीक लगे वैसा आप करें।